हेलो डियर ट्रेंड असलाम वालेकूम हावार यू आई होप यू फिट आई होप यू फाइन आज का जो हमारा लेक्चर है बहुत ही आई थिंक इंट्रेस्टिंग रहेगा आपके लिए इंशालला हमारे जो लेक्चर है वह है एन हार्मोनिक मीन्स बिट्विन तू गिवन न सकता है सिंगल हार्मोनिक मीन तो मैंने आपको बताया था सिंगल हार्मोनिक मीन आप सिंपली वह इस फार्मूले की मदद से आप फाइंड कर सकते हैं टू ए बी ए प्लस भी ठीक है यह तो सिंगल हार्मोनिक मीन के लिए था अगर एन से अगर वन से मतलब एन ग्रेटर दिन यहां पर हमारे पास हार्मोनिक प्रोग्रेशन इन दोनों के बीच में जो समझ जाएंगे तो आपके लिए बहुत ही रहेगा जैसे कि हमारे पास जो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है वह सब्सक्राइब हमारे पास है 1357 ठीक है 1357 डिफरेंस आप चेकल ले वन और त्री के बीच में टू का फाइफ और त्री और फाइफ के बीच में भी टू का है तो यह हमारे पास क्या है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है तो हमने अपने पिछले लेक्टर में बोला था कि अर्थमेटिक प्रोग 2023 और से खेसेत करते हैं अगर किसी भी हम किसी भी हम क्या सच्थ को बन जाए परोग्रेशन पूदेगा होना चाहिए अगर पर हमारे पास एंवादा फार्मूला जेन्रलव फार्मूला हमारे पास, इसके लिए यह फार्मूला क्या बनेगा इजी कॉंसेट में आपको बहुत इजी कॉंसेट देना चाह रहा हूं वन ओवर ए इन इसके ही रेसिप्रोकल को हम इसका फार्मूला बना देंगे ठीक है एवन प्लस एन माइनस वन इंटू डी तो अब अगर आपको क्वेस्टन गि आपको क्या करना है सफोर्ज आपको गिवन हो आपको गिवन हो बन ओवर तंड एंड ऊवर 23 के बीच में आप फोर arithmetic means , point क्या find करें ये मैं उपर कर देता हूँ चलो इधर आपको concept देढ़ outta 90 s find करेंगे simplyा and h1 hatch 2h3 & h4 ठीक एर्थ सॉरी harmonics means फाईड्क करें तो हम कैसे केभी करेंगे simply आपको अगर concept दे दूं अगर आप इजी कांसपट यह नंचा लो स्कूल करें जैसे कि यह अर्थमेटिक प्रोग्रेशन का ही रेसिप्रोकल हार्मोनिक प्रोग्रेशन तो उसी कॉस्टन को इस फार्मूले की मदद से स्कूल करें और जो अनसा है उसका रेसिप्रोकल ले अगर सपोस्पोस करें हमारे पास अंसा आ गया ए आ गया तो उसी का र हो जाएगा है ठीक है अगर हमें question given hope if we have a given question that find 4 harmonic means between 1 over 3 and 1 over 23 1 over 3 और 1 over 23 के बीच में क्या find करें 4 harmonic means find करें क्या 4 harmonic means 1 over 3 h1 h2 h3 h4 क्या करें यह 4 harmonic means इन दोनों नमबर के बीच में क्या करें find करें 23 तो suppose suppose इसको हम बना देते हैं ap ap बनाएंगे तो यह हमारे पास क्या result आएगी सिर्फ इसका reciprocal ले लेंगे तो वह हमारे पास एपी बन जाएगी इसको एपी समझकर हम सोल करते हैं ठीक है जो हमारे पास जनरल फार्मूला एपी के लिए a in is equal to a1 plus n-1 into d ठीक है यह हमारे पास जनरल फार्मूला है तो a in जो हमारे पास लास्ट रम है वो हमारे पास है 1 over 23 जैसे कि हम उसको रेसिप्रोकल है तो 1 over 3 का 1 over 3 का रेसिप्रोकल क्या होगा ठीक होगा ठीक है यह उल्टा हो जाएगा तो थ्री हो जाएगा तो थ्री पिलस n-1 total number of terms कितनी है वन चार अर्थमेटिक मेंस इसमें हम क्या करें सब्सक्राइब करें वन और चार पांच और लास ट्रम लास ट्रम छे ठीक है total numbers of terms 123456 है ठीक है 6-1 6-1 इंटी तो यह हमार पास क्या बन जाएगा simply 23 which is equal to 3 अगर इस 3 को मिस साइड लेकर आए तो यह माइनस का हो जाएगा और यह हमार पास simply 5D हो जाएगा ठीक है तो यह हमार पास सब्सक्राइब बन जाएगा और यह मर पास फाइफ डी तो यहां से यह मार पास 20 और यह फाइफ दी तो यहां से हमें जो डी मिलेगा वह मिलेगा ब 123 five तो यह simply four मिल जाएगा डी हमने क्या मिला 4 मिल गया अब simply आपको क्या करना है इसी 4 को इसी 4 को इस में put करना है इसी 4 का difference लेके आपको इसको आगे लेकर जाना है ठीक है 4 का difference लेके 1 over 4 का difference लेके ठीक है यह जैसे कि हमने AP में sold किया है तो AP का reciprocal ही क्या है HP है तो 4 का reciprocal प्लॉट क्या हो जाएगा वन ओवर पॉर थी था तो एंचिवन हमारे पास इंप कर दिया तो वन ओवर सेवर फार ये वन-फर 17 क्स makes वumbles तू नमबर्स वह में मिल गई यह थीक है यह मिल गई तो simply बहुत इजी concept है simply आपको क्या करो उसको एपी समझ कर सोल करें एपी के फार्मुले से सोल करें फिर जो आपको मिले एंस उसका रेसीप्रोकल लेके उस given sequence में क्या कर दें पुट कर दें यही concept है अगर अच्छी लगी लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना डिकेटी यह फेंट्स अला अफ्पिस